हे गाइस, ऐसा लग रहा है कि जैसे सचिन और उनकी फैमिली फ्रेम से आउट होने का नाम ही नहीं ले रही है। इनकी लाइफ में नई नई प्रॉब्लम्स आए जा रही है, आए जा रही है। लगभग एक साल तो हमें भी हो गए Reaction देते हुए, मतलब इनके ऊपर नहीं, इनके ऊपर बाकी और लोगों का नहीं। तो इनको जैसे देख रहे हैं एक साल से, वैसे मेरे नज़र में जब आए थे, जब जो सपना थी उनके लिए इन्होंने वीडियो बनाई थी सचिन ने, तब से मैंने इनको देखा था और ज़्यादा भी नहीं देखा था, लेकिन इनकी जो Controversy होती है तब मैं इनको देख लेती हूँ। तो लेकिन ऐसा हो रहा है कि भाई इनकी तो Controversy ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। जितने बवाल इनकी लाइफ में चलते हैं इतने तो एकता कपूर के सीरियल में भी नहीं चलते। जी हाँ, अभी भी ऐसा कुछ हो रहा है। दरअसल इनके भाई से भी इनका पंगा चल रहा था, आपको सभी को पता होगा। हाँ, उस पर जो ये सचिन है, इन्होंने कोई भी अपने भाई के अगेंस्ट वीडियो नहीं बनाई, कुछ भी ज़्यादा वो नहीं बोले, लेकिन Prince ने दूसरी तरफ से अपनी मम्मी भाई सबको टारगेट किया था, आपको याद ही होगा, कुछ ही दिन पहले की बात है। उसके बाद में कुछ फोटोज़ लीक हुए थे, कुछ स्क्रीनशॉट्स लीक हुए थे जो कि Prince के थे। जैसे ही स्क्रीनशॉट लीक होते हैं वैसे ही एक और गेम खेला जाता है कि भाई उन स्क्रीनशॉट के लिए कोई भी जवाब नहीं आता सचिन की तरफ से, बल्कि जो जवाब आता है वो Prince की तरफ से ही आता है और वो सब चीज़ों को नकार देते हैं कि भाई मैंने अपने दिल की बात बता दी थी किसी को अपना समझ के, उसने मुझे ये कर दिया वो कर दिया। तो ऐसे कुछ सिनेरियो वहाँ पर होता है। उसके नेक्स्ट डे ही एक ऑडियो मतलब वायरल हो जाती है जिस पर इतना हंगामा मच जाता है, आपको पता ही होगा वो ऑडियो को उस थी। तो उस ऑडियो के जरिए जो Prince की जो गलती थी वो छिप जाती है और बाकी सारे मैटर वहीं पर दब जाते हैं। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद मनीषा का बर्थडे होता है, ग्रैंड बर्थडे बनाया जाता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन उस पर भी कुछ चीज़ें ऐसी आ जाती है कि भाई उस पर भी सचिन को आने में जवाब देना पड़ता है। अब इसी बीच में क्या होता है कि Prince जो है वो सचिन की साली से मिलने चला जाता है, यानी कि मनीषा की बहन से। वहां पता चलता है कि मनीषा की बहन का Channel Hack हो गया है, उसके चैनल में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, इस वजह से उसने काम करना बंद कर दिया, उसकी तबीयत काफ़ी ख़राब चल रही थी, जिस वजह से वो जो है सोशल मीडिया पर एक्टिव नहीं थी। अब ये चीज़ें हुई, इस पर हेट मिलना शुरू हो गया हमारी मनीषा को। जब मनीषा को हेट इन चीज़ों पर पड़ने लगा तो फिर लोग कहने लगे कि Prince ने कहीं ये जानबूझ के तो नहीं करा। कुछ लोग Prince का साथ दे रहे थे, लेकिन कुछ लोग Prince को कह रहे थे कि जानबूझ के किया। वहीं पर मनीषा भी ट्रोल हो गई। लेकिन जैसे जैसे देखा गया कि भाई जो Prince है वो तो सांत्वना दे के निकले निशा को, लेकिन अब खुद का Channel Hack हो गया है। जी हाँ, अब उनका Channel Hack हो गया है, जो उनका मेन चैनल था उसको हैक कर लिया गया है, ऐसा वो बता रहे हैं। और वो सात दिन तक कोई भी एक्टिविटी उस चैनल पर नहीं कर पाएंगे और अपने दूसरे चैनल Prince की रंजना पर वो लोग चैनल जो है वीडियोस अब डाल रहे हैं। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि उन्होंने ये भी कहा है कि पहले भाभी का इंस्टाग्राम गया, फिर निशा की आईडी गई और अब मेरे साथ में, यानी कि कहीं ना कहीं वो लोगों को टारगेट कर रहे हैं इस चीज़ के लिए, किसी को टारगेट कर रहे हैं इसी चीज़ के लिए कि भाई कोई है ऐसा जो कि हमारा काम बंद करवाना चाहता है। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मैंने भैया से बात की है और भैया ने कहा है कि एक हफ्ते में आ जाएगा, और किसी दीदी का भी वो जिक्र कर रहे थे कि उनसे बात की तो उन्होंने भी कहा कि आ जाएगा चैनल, कोई चिंता की बात नहीं है। वहीं पर वो दूसरी तरफ एक चीज़ और कहते हुए नजर आए, एक स्टेटमेंट कि मम्मी होती तो यहाँ पर सब कुछ सही हो जाता, अब अजीब सा लग रहा है, जिस पर लोगों ने उनको नीचे काफ़ी टोंट मारे हैं कि भाई जब मम्मी साथ होती है जब तो तुमको बीवी दिखाई देती है, अब जब तुम पे मुसीबत आई तो तुमको मम्मी दिखाई दे रही है। तो काफ़ी कुछ उन्हें सुनने के लिए मिला। इतना ही नहीं, लोग तो इस बात पे ही विश्वास नहीं कर रहे हैं कि भाई जो Prince है उनका जो चैनल है वो हैक हुआ है। अब कर भी क्या सकते हैं भाई, ये लोग इतनी ज़्यादा रायता फैला देते हैं कि लोग विश्वास करना बंद कर देते हैं। हाँ जी, तो वहाँ उनके कमेंट सेक्शन में लोगों का कहना यह है कि एक निंजा टेक्निक है अपने इस चैनल को यानी Prince की रंजना को चलाने की एक निंजा टेक्निक है, जिसकी वजह से बहाना लिया जा रहा है कि वो वाला Channel Hack हो गया। ये पॉसिबल भी है, लोग ऐसा करते हैं। एक्चुअली बहुत यूट्यूबर्स को ऐसा करते हुए देखा है कि वो लोग ड्रामा करते हैं। देखिए, जब Channel Hack किसी कंपनी द्वारा होता है या फिर ये कहे कि रियल हैकर के द्वारा होता है, तो हमेशा Channel Hack होने के बाद में उसमें इनलीगल एक्टिविटीज़ होने लगती है जो कि यूट्यूब की तरफ से इलीगल है, जैसे गेम की एक्टिविटी, शेयर मार्केट की कुछ एक्टिविटी या फिर इस तरीके की गलत एक्टिविटीज़ होने शुरू हो जाती है। आपने देखा होगा बहुत से लोगों के जब हैक हुए हैं तो वो तभी पता चला है जब इस तरीके की एक्टिविटीज़ होनी शुरू हो जाती है। अब देखना ये होगा कि क्या Prince के जो चैनल है, मेन चैनल, उस पर भी इस तरीके की कोई एक्टिविटी होती है। अभी तक तो खैर इस तरीके की कोई एक्टिविटी उनके चैनल पर नहीं हुई है। चैनल बिल्कुल तेईस घंटे पहले उनकी जो वीडियो आई थी वही उसमें चल पड़ी हुई है, अभी कोई एक्टिविटी नहीं है। लेकिन जो रियल जो लोग करते हैं हैक, जो कि फिर पैसे भी मांगते हैं चैनल देने के उसमें और कई बार उससे मिलता भी नहीं है, तो उन लोगों का यही फंडा है कि वो इस तरीके की वीडियोस चला देते हैं, इस तरीके की लाइव चला देते हैं, जिससे कि ब्लैकमेल कर पाए यूट्यूबर्स को कि देखो हम तुम्हारी ये चैनल बंद हो जाएगा अगर तुमने हमें पैसे नहीं दिए। तो फिर क्या होता है कि भाई मिलियन में फॉलोवर्स होते हैं, लाखों में होते हैं, लोग सोचते हैं यार कि चल इसको पैसा देकर अपने चैनल बचा लें। तो ये एक्टिविटीज़ वहाँ पर अभी नहीं शुरू हुई है। अभी देखना ये होगा कि आगे होगी या नहीं होगी, या फिर कितने दिनों में चैनल वापस आएगा। अगर वो एक्टिविटीज़ नहीं हुई है, यानी कि किसी ने फ्रॉड तरीके से और कोई इनके जानने वाला ही ऐसा है जो कि इनके साथ ये चीज़ें करवा रहा है, जिसका अभी तक इन लोगों को नहीं पता चला है कि आखिर वो इंसान कौन है जो कि ये चीज़ें इनके साथ में करवा रहा है। इतना ही नहीं, कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि भाई अब जो सचिन है उनको गुस्सा आ गया होगा क्योंकि उन्होंने उनकी साली के साथ वीडियो बना ली थी और उनकी वजह से बहुत ट्रोल होना पड़ा, इस वजह से सचिन ने ये काम करवाया होगा। खैर, अगर सचिन ये काम करवाते तो वो अपने भाई की वो अपने भाई की हेल्प के लिए आगे ना आते। जैसे कि Prince ने कहा है कि भैया ने कहा है कि चैनल वापस आ जाएगा, तो ये देखने को के पता चल रहा है कि भाई सचिन जो है वो हेल्प कर रहे हैं अपने भाई की, और ऐसा नहीं है कि सचिन ने हैक करवाया या शायद ऐसा काम तो कोई भी नहीं करेगा। लेकिन जो भी है हम तो यही कहेंगे, देखिए अगर किसी की मेहनत है वो बेकार नहीं जानी चाहिए। हैकर्स का काम क्या है, कभी किसी को पकड़ेंगे कभी किसी को पकड़ेंगे, लेकिन उससे नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है। और अगर ये सच में अपना दूसरा चैनल चलाने की टेक्निक है तो फिर तो हम कुछ भी नहीं कह सकते। लेकिन अभी वेट ये करना होगा कि रियल हैकिंग हुई है या फेक हैकिंग हुई है, ये भी बहुत जानना ज़रूरी है, क्योंकि एक बहुत बड़ी पहचान है जो मैंने आपको बताया है। तो अगर आपको भी ऐसी कुछ एक्टिविटी इनके चैनल पर दिखे कि भाई कोई अटपटी सी लाइव चल रही है या कुछ और वीडियोस डाली जा रही है, इनकी सारी वीडियोस को प्राइवेट कर दिया जाएगा, इनकी जो कम्युनिटी है उसको प्राइवेट कर दिया जाएगा, कभी-कभी कम्युनिटी को छोड़ भी देते हैं, वो प्राइवेट कर दिया जाएगा। अगर ऐसी एक्टिविटीज़ दिखे तो आप समझ जाना कि ये रियल है, अगर ना दिखे तो या तो इनकी किसी दुश्मन की साजिश है तो या फिर चैनल को चलाने का ही एक फंडा है। खैर, ये तो थी पब्लिक की राय जो पब्लिक ने इनके कमेंट सेक्शन में बताई है। आपकी राय क्या है इसके बारे में? क्या सच में ही इनका Channel Hack हुआ है या सच में ही ये सेकंड चैनल को चलाने की टेक्निक है? लेकिन अगर वीडियोस नहीं डाली इनके चैनल पर तो चैनल थोड़ा डाउन तो जाता ही है, क्योंकि फिर जब वीडियो डालने शुरू कर देते हैं तो नोटिफिकेशन जाने में थोड़ा टाइम लगता है। तो देखते हैं अभी कितने दिनों में इनको चैनल मिलता है और कितने दिनों में वीडियो डालना शुरू करते हैं। खैर, हम तो ये कहेंगे कि किसी की मेहनत ऐसे नहीं जानी चाहिए और भगवान करे जल्दी इनका चैनल मिल जाए और ये सब चीज़ें ख़त्म हो जाए और जो मनीषा है उनका भी जो मिलियन वाला इंस्टाग्राम है वो वापस आ जाए। चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।